हेलो फ्रेंड्स एको फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विशु तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि Microsoft Paint में Gradient Color कैसे बनाते हैं बहुत ही असान तरीके से समझेंगे तो जैसा कि आप देख रहा है यहां पर हमारे पास blank canvas है सबसे पहले हम क्या करेंगे इसका partition करेंगे partition आप कितने भी कलर में कर सकते हैं तो उसके लिए में क्या करना है shapes में जाना है यह देखी यहां पर shapes वाला box आपको दिख रहा है यहां पर line select कर लीजे हमने line यहां पर select कर लीए अब इसको हमने यहां फिल कर दिया कोई भी color आप ले सकते हैं उसके बाद हमको जाना है पिक्सल वाले option पे इसको select कर दीजे उसके बाद यहां से maintain aspect ratio को uncheck कर दीजे यह चेक मार्क नहीं होना चाहिए ठीक है उसके बाद यहां पर horizontal की जगे हम क्या करेंगे one type करेंगे और नीचे से ok पे click कर देंगे ठीक है यहां से हमने इसको ok पे click कर दिया उसके बाद वापस से जाएंगे री साइज पे वापस से हम री साइज पे गए और यहां से फिर से हमने पिक्सल को select किया और यहां पर maintain aspect ratio को uncheck किया और जो साइज पहले था उसको हम वापस से यहां टाइप कर देते है यहां 1339 ठीक है उसके बाद यहां से ok पे click कर दीजे और आप देखेंगे कि आपका gradient color ब